उड़ीसा सरकार के कई प्रस्तावों पर तीव्र गति से कार्य करने का संकल्प हमारी सरकार का केंद्र में सदैव रहा है। और इस विषय पर मैं जरूर चाहूंगा कि हमारी उड़ीसा सरकार के प्रतिनिधि भी सोचें कि जो विज्ञापन आज निकला है, जिस विज्ञापन पर प्रधानमंत्री का चित्र न होना मैं मानता हूं खेदजनक है, जबकि ये योजना उनकी विचारधारा के आधार पर ही क्रियान्वयन हो पाया है। चाहे एयरपोर्ट की हम बात करें, चाहे एयर सेवा की हम बात करें, श्रेय के होड़ में हमें कभी भी नहीं दौड़ना चाहिए। एक साथ में मिलकर हम जनता की सेवा के लिए संकल्पित हैं, चाहे उड़ीसा की सरकार हो चाहे भारत सरकार हो, और उसी भावना के साथ हम कार्य करना चाहते हैं। ये विश्वास भी हम आपको दिलाते हैं। हमारा संदेश जरूर मुख्यमंत्री जी तक पहुंचेगा, इसका हमें पूरा विश्वास है। उड़ीसा के लिए हम लोग संकल्पित हैं रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम के द्वारा भी, और ये विश्वास मैं आपको दिलाना चाहता हूं कि जो उड़ान योजना के अंतर्गत हमने संकल्प लिया है कि देश में 100 एयरपोर्ट्स और 1000 रूट्स 10 साल के अंदर हम लोग क्रियान्वयन करेंगे। ये योजना 2016 में शुरू हुई, 2026 में समाप्त होगी। आज तक उसमें से करीब करीब इस एयरपोर्ट को मिलाकर, Rourkela को मिलाकर 71 एयरपोर्ट ऑपरेशनलाइज हो गए हैं 100 में से, और 455 रूट्स ऑपरेशनलाइज हो गए हैं 1000 में से। ये विश्वास मैं आपको दिलाता हूं कि इस योजना के तहत करीब करीब 2,10,000 फ्लाइट क्रियान्वयन हो चुकी हैं और 1 करोड़ 15 लाख लोगों को, जिन्होंने कभी भी सपना में भी नहीं देखा था कि हवाई जहाज के तहत उनका सफर होगा, ऐसे भारतीय नागरिक को इस उड़ान योजना के तहत ये पूर्ण सुविधा प्राप्त हुई है। उड़ीसा के लिए जैसे मैंने कहा हम संकल्पित हैं, 22 रूट्स उड़ान योजना के अंतर्गत पूर्ण रूप से ऑपरेशनलाइज हो चुकी हैं। और एयरपोर्ट्स की हम बात करें तो हमारी स्कीम में झरसुगुड़ा, Rourkela, जयपुर, उटकेला, रगेलगुंडी, रंगेलगुंडी और अमरदा, ये सारे एयर स्ट्रिप्स शामिल हैं। और इस एयर स्ट्रिप्स में से झरसुगुड़ा एयरपोर्ट में 202 करोड़ रुपए का निवेश होकर Bhubaneswar, कोलकाता और दिल्ली के लिए कनेक्टिविटी दी गई है। अभी कुछ दिन पूर्व ही जयपुर एयरपोर्ट का भी इसी वित्तीय वर्ष में प्रारंभ किया गया है और Bhubaneswar और विशाखापट्टनम के लिए कनेक्टिविटी दी गई है। उटकेला की एयरपोर्ट के लिए भी हम लोग संकल्पित हैं और शीघ्र ही अति भविष्य में हम लोग इसका भी संचालन करने के लिए संकल्पित हैं, ये हम विश्वास दिलाते हैं।